कि कैसे हो आप सब आइधिंग आप सब बढ़िया होगे आज मैं आपके साथ अगेन एक प्रोड़क्ट रिव्यू का वीडियो लाई हूँ और वह प्रोड़क्ट है यह यह है गुड़ वाइफ का नीम तुलसी इसकीन पूरिफाइंग इसक्रप तो आज मैं आपके साथ इसक प्रोड़क्ट का बैल आइकन उसे भी प्रेस करना तभी तो मेरे आने वाली वीडियो की नोट्रिफिकेशन आपको मिलेगी और यह वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना तो चलो अब देखते तो यह है गुड़ वाइफ का नीम तुलसी इसकीन प्रोड़क्ट के बारे मैंने पहले भी आपको बहुत कुछ बताया इस प्रांग के मैं कई सारे प्रोड़क्ट यूज कर शुकी और कई सारे प्रोड़क्ट का आपके साथ रिव्यू भी शेयर किया तो यह ब्रण काफी अच्छा है और यह आपको एक्स्लूजिव से आप पर्चेश करना चाहते हैं तो आप वहां से जाके देख सकते हूं तो पैगजिंग भी आप देख सकते हैं जैसे बाकी फेस मास पाउडर या स्क्रब की पैगजिंग आती है वैसी हो तो यह तो यह आपको राउंड शेप का एक तब मिल जाएगा और यह गोल्डन कलर क यह तो यह तो एक तरह से ट्रैवल फैंडली भी आप इसले प्राब्लम नहीं क्योंकि मैं से कहीं नहीं करती हूं तो पैकिंग भी आप देख सकते हो तो पैकिंग भाइज भी मुझे यह अच्छा लगा तो सबसे पहले बात करते हूं नीम तूरसी इसकिन प्युरिफाइं होती है उनके लिए इसका बहुत ही अच्छा है मेरी खुद की और मुझे एक्ने पिंपल की प्राब्लम होती है तो मैं अपने पर्सनल एक्सप्रियंस से बता रही हूं मैं इसे फोर तो फाइब यूज कर शुकियों और मैं इधर रेग्लरी इसी स्क्रब को यूज कर रही हू तो यह नीम और तुलसी है तो दोनों में एंटी-फंगल एंटी-वैक्रोबैक्रियल प्रॉपटी होती है जो आपके स्किन के पोर से अंदर तक जा कर वहां की गंदगी को साफ करता है तो जब आपकी स्किन रहें इसमें कोई भी गंदगी नहीं रहेंगी तो आपको एक्न तो यह 50 ग्राम है इससे बड़े में भी आपको मिल जाएगा पर अगर आप से एक बात और भी में चाहते हूं कि अगर विभी प्रोड़क पहली बार उसे यूज करने से पहले इक बार उसका प्रस्ट जरूर करना अगर इसकी से आपको तू इयर्स मिल जाएगी यह आप देख सकते हो और इस बारे मैंने पहले ही बताया कि यह ब्रांड ऐसा कोई बी केमिकल नहीं मिला तो अपने पर आप देख सकतो तो आप देख सकतो नीम तुलसी भी है घ्री एक्सरेट भी एसा कोई भी चीज नहीं को बहुत हाम पहुंचा तो यह प्रोड़क्त और राम से सारे स्किन टाइवल जिनकी स्किन सेंसिटिव भी होती है वह भी इस्प्राइब के प्रोड़क्त यूज कर सक नीम बेसे बाद देच्म प्रोड़क्त तुलसी के साथ तो यह आपके ब्लड की स्रेप्रोलेशन को इंप्रूव करता है क्लेक्तिव ली और यह एसा इन्होंने अपिया और यह सही बात भी है अप नीम तुलसी का यूज करो आप ऐसे बी नीम तुलसी की डिरेक्टी मतलब जो फ्रेश नीम तुलसी आती हो कि पत्ते को तोड़के आप उसका पेश्ट भी अगर आपकी एक्ने पिंपल फ्रोन इसकी ने तो वहां लगा सकते हो यह काफी हेल्फूल होता है फिर इसे कैसे यूज करना तो वह मैं अभी आपको यूज करूंगी और दिखाऊंगी भी तो इसे कैसे यूज करना है तो यह तो हो गई इसके प्रोड़क की पैक्जिंग के बारे में बात है और उन्होंने क्या क्लेम किया है अब मैं आपको इस प्रोड़क का ओरिजिनल प्रोड़क दिखाती हूं तो यू कैन सी यह इस कवर को ओपन करने के बाद आपको वाइट कलर इस क्याओक फेर्दर का एक ओर कैप मिल जाएगा जिसे आपको यहां से ओपनकर नहोंसर तो यू कैन सी कितो यह इदी किति शेडियर क्रड़र में थोड़ा घ्रीद गराशा है अगर का आउनके तो बहुत ही चोटे चोटे-चोटे इसमें आपको पार्किल मिल जाएंगे कर देख रहा होगा आपको कर थोड़े थोड़े सबस्क्राइब मैं शोकर अब कर देख चोटे चोटे हैं तो यह आपके अगर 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 पिमपल भी है वैसे तो जिनके पर बहुत हिज़ादा अग्मिन पूर किया नहीं करना जाए पर यह एक आपको यह चोटी चोटे कि आपके हैं था ओक बहुत ही चोटे-चोटे हैं तो यह आपकी जैंटली स्कृब करेंगे कोई भी हार नहीं पहुंचाएंगे आप देख सकते हैं था अपको इसके अपने सब्सेट्ट पर दिखाती हो और इसका लाइफ रिजर्ट भी आपको दिखाते हैं था था पूंद् तो जिनको बहुत ही स्ट्रॉंग इसमेल से प्रॉब्लम होती है वैसा इसमें कुछ नहीं है तो आराम से आप इसे यूज कर सकते अब इस स्क्रब को मैं आपको अपने फेस पर अपलाई करके दिखाती हूं मैंने अपने फेस को थोड़ा सा वाटर से गीला कर लिया है अब य हलके हातों से मसाज करनी होती है बहुत अपने स्किन को आपको रगड़ना नहीं चाहिए बहुत जेंटली हलके हातों से मसाज करनी चाहिए अगर आपको अपकी स्किन थोड़ी से ड्राई फीलो तो आप इसमें थोड़ा सा और वाटर मिला के अपने स्किन पर हलके हातों से मसाज करो इसके पार्टिकिल बहुत ही स्मॉल है तो यह आपके स्किन पर बहुत ही जेंटल रहेगा इसी स्क्रब के हल्प से मैं अपने नेक पर भी थोड़ी सी स्क्रबिंग कर लेती हूं आपको वीक में मिनमम वन से टू बार स्क्रबिंग करनी ही चाहिए इससे क्या होता आ मैं टौगल से ट्राई करओंगि उसके बाद देख सकते हो आप मेरी चीन क्लीर देख सकते हो होअ पहले से ज्यादा लग रही और मेरे और एक हेल्दी सा नेश्रली सा ग्लो भी आपको मेरे स्किन पर दिख रहा होगा आप देख सकतो मेरे आयल को इसने कंप्लेटली रिमूव भी कर दिया यू कें सी और आपको थोड़ा सा ग्लो भी दिख रहा है तो मुझे तो यह स्क्रप बहुत पसंद आया तो फ्रेंड आपको आज की वीडियो पसंद आई हो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को करना लाइक दूसरों के साथ सेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो चलो फिर मैं मिलती हूँ नए वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ तब तक लिए बाब बाई टेक कियार क्योंक कर दॉपिक के वीडियो तो, और दॉपिक कर Крас के लूपिक का मिला के साथ से जाहेवा हुआ कर में मिलती हुआ है